Alright, check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों टेक्नो ने इंडियन मार्केट में अपना एक और तगड़े किलर स्पेक्स वाला 4G smartphone launch कर दिया है, जो कि Tecno pova neo 2। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Tecno pova neo 2 की कंप्लीट डिटेल के बारे में। यह मोबाइल इंडिया में कब लॉन्च होगा, किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होगा, क्या इसके फीचर्स होंगे और क्या आपको ये मोबाइल लेना चाहिए या फिर नहीं, सारी चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, अगर आपका वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के डिस्प्ले की, जिसमें 6.82 इंचेस के एक बड़ी आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो 20:9 होगा और स्क्रीन डेंसिटी 263 पीपीआई होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो इस मोबाइल में गोरिल्ला ग्लास स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर बात करें इस मोबाइल के वेट की, तो यह मोबाइल काफी ज्यादा लाइट वेट आपको देखने को मिलेगा। इसी के साथ आपको इस मोबाइल में 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलेगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में काफी बड़ी डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी, तो कंटेंट वॉचिंग में आपको काफी अच्छा एक्सपीरियंस इस मोबाइल में देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इस मोबाइल के बिल्ड की, तो इस मोबाइल में फ्रंट ग्लास होगा और बैक ऑफ फ्रेम आपको प्लास्टिक का देखने को मिलेगा, जो कि इस मोबाइल को काफी डिसेंट लुक देगा और इन एंड फील में भी आपको कोई भी शिकायत देखने को नहीं मिलेगी। और इस मोबाइल के बैक में आपको एक प्यारा सा टेक्सचर भी देखने को मिलेगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के ऑपरेटिंग सिस्टम, चिपसेट और जीपीयू के बारे में। इस मोबाइल में एंड्रॉइड 12 ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। चिपसेट मीडियाटेक हीलियो G85 होगा, जिससे कि आपको इस मोबाइल की डे टू डे परफॉर्मेंस काफी स्मूथ देखने को मिलेगी। लेकिन आप इस मोबाइल में हर टाइप के गेम नहीं खेल पाएंगे और गेमिंग के वक्त आपको काफी ज्यादा हीटिंग इशू भी देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस मोबाइल के जीपीयू की, तो इस मोबाइल में माली G52 MC2 GPU आपको देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आपको इस मोबाइल में बस डिसेंट ही गेमिंग ग्राफिक्स देखने को मिलेंगे और गेमिंग के वक्त आपको काफी ज्यादा लैग इशू भी देखने को मिलेगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में एवरेज ही प्लेटफॉर्म आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इस मोबाइल के मेन कैमरे की, जिसमें 16 और 2 मेगापिक्सल का एक डुअल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस मोबाइल में एचडीआर और डुअल एलईडी फ्लैश का फीचर भी आपको देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की, तो आप इस मोबाइल से 1080p में डिसेंट क्वालिटी के फोटोज और वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की, तो इस मोबाइल में 8 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी भी 1080p होगी। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में अच्छी क्वालिटी का कैमरा सेगमेंट आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कार्ड स्लॉट की, तो इस मोबाइल में माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट आपको देखने को मिलेगा। इंटरनल मेमोरी 64 GB और 128 GB के वेरिएंट में होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के रैम की, तो यह मोबाइल आपको चार जीबी और छह जीबी के वेरिएंट में देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की, तो इस मोबाइल में डिसेंट क्वालिटी का आपको लाउड स्पीकर देखने को मिलेगा और 3.5 mm जैक का फीचर भी इस मोबाइल में होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो इस मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड माउंटेड देखने को मिलेगा। इसी के साथ आपको इस मोबाइल में प्रॉक्सिमिटी एक्सेलेरोमीटर, कंपास और बाकी के बचे ए टू जेड सारे सेंसर भी देखने को मिल जाएंगे।
अब बात करते हैं इस मोबाइल की बैटरी के बारे में, जिसमें 7000 mAh की एक बहुत ही बड़ी LiPo बैटरी आपको देखने को मिलेगी, जिससे कि आपको इस मोबाइल का बैटरी बैकअप काफी अच्छा देखने को मिलेगा और आप इस मोबाइल को डेढ़ से दो दिनों तक बिना चार्ज करे आराम से यूज कर पाएंगे। अगर बात करें इस मोबाइल के चार्जिंग की तो इस मोबाइल में 18 वाट की फास्ट चार्जिंग आपको देखने को मिलेगी। अगर बात करें इस मोबाइल के कुछ कॉमन फीचर्स की तो इस मोबाइल में 2.0 टाइप सी USB पोर्ट आपको देखने को मिलेगा और इंफ्रारेड पोर्ट और NFC का फीचर इस मोबाइल में नहीं होगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के कलर, प्राइस और रिलीज डेट की। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कलर की, तो यह मोबाइल आपको ब्लू, ग्रे और ऑरेंज कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस मोबाइल का प्राइस 16,890 होगा। अगर बात करें इस मोबाइल के रिलीज डेट की तो यह मोबाइल 15 दिसंबर को रिलीज हो जाएगा। दोस्तों इस मोबाइल का सबसे बड़ा हाईलाइट पॉइंट होगा इस मोबाइल की बड़ी डिस्प्ले और एक बड़ी बैटरी। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में काफी अच्छे फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे। बस इस मोबाइल का कैमरा सेगमेंट आपको थोड़ा डिसअपॉइंट करेगा, बाकी के सारे फीचर आपको इस मोबाइल में काफी अच्छे देखने को मिलेंगे। मेरे अकॉर्डिंग आपको ये मोबाइल जरूर लेना चाहिए। अब सबसे आखिर में बारी आती है इस मोबाइल के रेटिंग की, तो इस मोबाइल के सारे फीचरों को देखते हुए इस मोबाइल की स्टोन रेटिंग होगी 7 आउट ऑफ 10। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना इस मोबाइल का सबसे अच्छा फीचर आपको कौन सा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।